नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप अपने बच्चों को केंद्रीय विद्यालय में पढ़ाना चाहते हैं बिना एडमिशन फीस के, यानी कि फ्री में अगर एडमिशन कराना चाहते हैं तो उसके लिए किस तरीके से आप 2022-23 के लिए एडमिशन करा सकते हैं। यहां पर केंद्रीय विद्यालय के पोर्टल पर जाकर रजिस्ट्रेशन करने के बाद किस तरीके से फॉर्म भरना है उसका पूरा प्रोसेस मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर आएंगे तो आप इस पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको देख लेना है, सारी डिटेल पढ़ लेनी है। नीचे आपको पंजीकरण करने के लिए यहाँ क्लिक करें का बटन मिलेगा, इस बटन पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं, आप इन सभी इंस्ट्रक्शंस को अच्छे तरीके से पढ़ लीजिए। पढ़ लेने के बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे, चेक बॉक्स पर क्लिक करेंगे और आगे बढ़ें, प्रोसीड बटन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर नया पंजीकरण का फॉर्म खुल जाएगा। यहाँ पर आपको कुछ डिटेल्स एंटर करनी होगी। सबसे पहले बच्चे का पहला नाम, बच्चे का मध्य नाम, बच्चे का उपनाम, और यदि बच्चा दिव्यांग है तो आप यस बटन पर चेक बॉक्स पर चेक करेंगे, नहीं तो फिर नहीं करेंगे। बच्चे की जन्म तिथि, आपको यहाँ पर बच्चे की जन्म तिथि सिलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद क्या बच्चा केंद्रीय विद्यालय संगठन के कर्मचारी का बच्चा या पौत्र पौत्री है, अगर है तो यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं, जो भी एप्लीकेबल हो उसे यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए, अगर नहीं है तो not applicable इसे सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों नीचे स्क्रॉल करेंगे, आपको एक ईमेल आईडी यहाँ एंटर कर लेना है, अपना मोबाइल नंबर एंटर कर लेना है और दिख रहे कैप्चा कोड को यहाँ खाली जगह पर एंटर कर लेना है। उसके बाद रजिस्टर बटन पर क्लिक करेंगे। आपने जो मोबाइल नंबर दिया है उस पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को एंटर करके इस पेज पर वेरीफाई बटन पर क्लिक कर देंगे। वेरीफाई कर लेने के बाद दोस्तों आपकी रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं लॉगिन कोड आपको मिल जाएगा डिटेल्स के साथ। यहाँ नीचे आपको प्रिंट का बटन मिल जाएगा, आप इसे प्रिंट भी कर सकते हैं। यहाँ पर आपको लॉगिन करने के लिए क्लिक here button पर क्लिक कर देना है। इस लिंक पर क्लिक करने के बाद आप लॉगिन पेज में चले जाएंगे। यहाँ लॉगिन पेज में आपको लॉगिन कोड एंटर करना होगा। उसके बाद बच्चे की जन्मतिथि सिलेक्ट कर लेनी है, मोबाइल नंबर एंटर करना है और कैप्चा कोड को एंटर कर लेना है और सिंपली यहाँ लॉगिन बटन पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है फॉर्म ओपन हो जाएगा। इस फॉर्म को आपको फिलअप करना होगा।
यहाँ पांच स्टेप में फॉर्म को फिल करना है। तो सबसे पहला स्टेप जो है बेसिक इन्फॉर्मेशन, तो आपने जो भी डिटेल पहले से एंटर कर रखी है वो सब आ जाएगी यहाँ पर ऑटोमेटिक। यहाँ नीचे स्क्रॉल करेंगे और नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देंगे।
यहाँ दूसरा स्टेप में पेरेंट्स की डिटेल एंटर करनी है, जो कि आपने पहले जो किया होगा वो ऑटोमेटिक फिल होकर आ जाएगा। जो कोई भी एंटर करने की ज़रूरत पड़ेगी उसे आपको एंटर कर लेना है और उसके बाद नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देना है। तीसरा स्टेप आ जाता है चॉइस ऑफ स्कूल्स। आपको स्कूल्स सिलेक्ट करने हैं। आपके लिए यहाँ पर तीन ऑप्शन मिलते हैं, तो आप एक दो तीन इस तरीके से जो है तीन स्कूल सिलेक्ट कर सकते हैं। तो जैसा कि पहला स्कूल मैंने यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया है, अब सिलेक्ट विद्यालय टू बटन पर क्लिक करता हूँ। चूज स्टेट में स्टेट सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ विद्यालय का नाम चुनने में विद्यालय का नाम चुनना होगा। इसी तरीके से आपको सिलेक्ट विद्यालय थ्री में इस पर क्लिक कर देना है और तीसरा विद्यालय भी सिलेक्ट कर लेना है। विद्यालय का नाम सिलेक्ट कर लेने के बाद यहाँ नीचे स्क्रॉल करेंगे और निवास से विद्यालय की दूरी किलोमीटर में पाँच किलोमीटर से कम या बराबर, पाँच किलोमीटर से अधिक जो भी हो उसे सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए लिख कर आ गया है KVS प्रवेश दिशा निर्देशों के अनुसार आप इस विद्यालय में आरटीई के तहत प्रवेश के लिए पात्र हैं। तो यहाँ नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ देखिए लिखा है क्या आपको सेवा प्राथमिकता श्रेणी भरने में मदद चाहिए, तो यहाँ पर आप हाँ कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर पिता माता दादा दादी नाना नानी का एम्प्लॉयर चुने, तो आपको यहाँ पर जो भी हो लागू उसे सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर जैसे सेल्फ एम्प्लॉयड बिजनेस ईटीसी इसे सिलेक्ट कर लेता हूँ, हमारे में यही लागू होता है। उसके बाद एम्प्लॉयमेंट की स्थिति में एन ए कर देना है। तो देखिए यहाँ पर सेवा प्राथमिकता श्रेणी अपने आप आ जाएगा। अगर आप यहाँ नहीं करेंगे तो ये आपको सिलेक्ट करने में मुश्किल होगी। उसके बाद यहाँ फिर से नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देंगे। चौथे स्टेप में अपलोड डॉक्यूमेंट्स में आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होंगे। तो सबसे पहले आप यहाँ पर इंस्ट्रक्शन पढ़ लीजिए। केवल पीडीएफ और जेपीजी फाइल ही मान्य है, बच्चे की फोटो जेपीजी फाइल ही होनी चाहिए और यहाँ पर फाइल की अधिकतम साइज दो सौ छप्पन के बी होनी चाहिए। चिन्हित सभी दस्तावेज अनिवार्य हैं। जो भी स्टार मार्क हैं वो सभी डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर जो है जरूरी है अपलोड करना। तो सबसे पहले यहाँ पर क्या मांगा है, बच्चे की जन्म तिथि का प्रमाण। तो जन्म तिथि का प्रमाण आप यहाँ पर बर्थ सर्टिफिकेट या तो फिर आधार कार्ड वगैरह दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पर बर्थ सर्टिफिकेट सिलेक्ट करने वाला हूँ। तो चूज फाइल बटन पर क्लिक करेंगे। आपने जहाँ कहीं भी डॉक्यूमेंट रखा होगा उसे अपलोड कर लेना है और यहाँ अपलोड बटन पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद बच्चे का पासपोर्ट साइज फोटो आपको अपलोड करना होगा। तो चूज फाइल बटन पर क्लिक करेंगे। फिर से जो है यहाँ पर जहाँ भी रखा है फाइल आपने उसे सिलेक्ट कर लेंगे। पासपोर्ट साइज फोटो सिलेक्ट कर लेने के बाद यहाँ पर अपलोड बटन पर क्लिक कर देंगे। तो ये भी जो है अपलोड हो जाएगा। देखिए यहाँ डन, फाइल अपलोडेड सक्सेसफुली लिखकर आ गया। ओके कर देते हैं।
यहाँ पर देखिए कुछ इंस्ट्रक्शन बताई गई है। यदि विद्यालय द्वारा प्रवेश की पेशकश की जाती है तब प्रवेश के समय निम्नलिखित दस्तावेज विद्यालय के समक्ष प्रस्तुत करने होंगे। सबसे पहला है बच्चे की जन्मतिथि का प्रमाण, दूसरा है बच्चे का पासपोर्ट साइज फोटो, तीसरा निवास प्रमाण और चौथा है S C S T O B C श्रेणी प्रमाण पत्र, पांचवा है E W S B P L श्रेणी प्रमाण पत्र और छठवां है सिंगल गर्ल चाइल्ड श्रेणी के लिए एफिडेविट। तो ये सभी डॉक्यूमेंट जो है जमा करने पड़ेंगे यदि विद्यालय द्वारा प्रवेश की पेशकश की जाती है तब। उसके बाद दोस्तों यहाँ डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर देने के बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे और नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे। अब आखिरी स्टेप बच जाता है डिक्लेरेशन एंड सबमिट का। तो यहाँ पर आपको सारी चीजें सही से पढ़ लेनी है, जो जो भी शर्तें यहाँ पर लिखी गई हैं सभी नियम और शर्तों को पढ़ लेने के बाद यहाँ चेक बॉक्स पर क्लिक करेंगे और सेव टू प्रीव्यू बटन पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए your application data has been saved successfully, okay कर देते हैं। उसके बाद प्रीव्यू बटन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको सभी डिटेल एक बार अच्छे तरीके से चेक कर लेना है कि सब चीज ओके है या फिर नहीं। तो यहाँ पर देखिए सब तरीके से देख लीजिए, आप सही तरीके से सब जांच कर लीजिए। उसके बाद वापस उसी पेज पर आएंगे और यहाँ पर सबमिट एप्लीकेशन बटन पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पूछ रहा है are you sure you want to submit this application, तो यहाँ पर यस सबमिट बटन पर क्लिक कर देंगे। हमारे दिए गए मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ एंटर कर लेना है। ओटीपी एंटर कर लेने के बाद वेरीफाई ओटीपी बटन पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए योर एप्लीकेशन सबमिटेड सक्सेसफुली लिखकर आ गया है, आपका आवेदन सफलतापूर्वक सबमिट हो गया है। आपका एप्लीकेशन सबमिशन नंबर, ये नंबर को आप कहीं पर भी नोट करके रख लीजिए, क्योंकि यहाँ पर लिखा है देखिए कृपया इस एप्लीकेशन सबमिशन नंबर को सहेजें, प्रिंट करें। इस नंबर का उपयोग विद्यालयों द्वारा आवेदन के बाद की प्रक्रिया के लिए किया जाएगा। आप यहाँ पर प्रिंट एप्लीकेशन बटन पर क्लिक करके इस एप्लीकेशन को प्रिंट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप KVS स्कूलों में एडमिशन के लिए यहाँ रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं ऑनलाइन।